हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ShreeV Home Plans पर। और आज आप सभी देख रहे हो हमारा आज का ये मॉडल। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में हम इसी मॉडल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, हमारा ये मॉडल है 25 फीट बाय 28 फीट। तो इस मॉडल को बताने से पहले मैं आपको इसका आरसीसी कंस्ट्रक्शन दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख ही रहे हो, यहाँ पे कॉलम स्ट्रक्चर है। यहाँ पे टोटल हमने यूज किए हैं, यहाँ पे टोटल आप देख रहे हो 12 कॉलम है। और जो हमने ये किया है स्टेयरकेस का स्ट्रक्चर है। तो इसका आरसीसी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से दिखेगा। और यहाँ पे टोटल जो प्लान को हमने डिवाइड किया है वो भी आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे जैसे कि आप एंटर करेंगे, यहाँ पे आपको हॉल दिखने वाला है। हॉल का एरिया मैं आपको दिखा देता हूँ टोटल अभी। तो फिर 11 फीट, 11 फीट बाय 9 फीट 8 इंच का हमारा हॉल होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे जो एरिया है पैसेज है ये थोड़ा यूज़ करने के लिए। और उसके बाद जो बाथरूम देखने वाला है, बाथरूम का साइज होगा हमारा six feet, six feet by five feet होने वाला है। उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये वाला, ये वाला बेडरूम होने वाला है। उसके बाद जैसे, उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ये वाला, यहाँ पे 2 बेडरूम है। ये जो लोकेशन दिख रहा है आपको, ये 2 बेडरूम होने वाले हैं। उसकी भी मैं आपको डायमेंशन बता ही देता हूँ। इसका पहले वाला जो बेडरूम है उसका होने वाला 11 फीट, 11 फीट बाय 10 फीट उसका साइज है। फिर दूसरा वाला जो बेडरूम है उसके साइज होने वाला है 12 फीट बाय 10 फीट। जो दूसरा वाला बेडरूम है उसका साइज होने वाला है 12 फीट बाय 10 फीट। तो दोनों से, अ, मिनिमम इक्वल साइज के ही दिखते हैं। तो फिर यहाँ पे उसके बाद ये जो एरिया दिखने वाला है ये किचन का एरिया है। तो फिर किचन के एरिया, किचन के एरिया की साइज जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। किचन के एरिया की साइज होने वाली है टोटल 12 फीट बाय 9 फीट 8 इंच में जो हमारा किचन आने वाला है। अब यहाँ पे जो आपका एरिया है बताने का आपको, तो वो है स्टेयरकेस का। तो स्टेयरकेस का एरिया मैं आपको बता देता हूँ। स्टेयरकेस का एरिया होगा, स्टेयरकेस का एरिया होने वाला है 9 फीट बाय 6 फीट। ओके, तो उसमें हमारा स्टेयरकेस हमने Design किया है। तो आपको अब मैं मॉडल की तरफ लेके जाता हूँ और दिखा देता हूँ कि मॉडल हमारा किस तरह से दिखने वाला है। तो फिर जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं फ्रंट में एंटर करते ही यहाँ पे हमने स्टेयर्स दिए हैं, 4 स्टेयर है। 4 स्टेयर से एंटर करते ही आपको ये थोड़ा सा पोर्च एरिया दिखेगा, जहाँ पे आप एंटर करते ही कुछ सामान विमान या कुछ रख सकते हैं आपका। तो फिर उसके बाद एंटर करते ही यहाँ पे कुछ आपको 3 फीट बाय 7 फीट का ये डोर देखने को मिलने वाला है। 3 फीट बाय 7 फीट का ये डोर देखने को मिलेगा। और उसके बाद साइड में ही आपको यहाँ पे विंडोज देख सकते हैं आप। विंडो का Design हमने यूनिक दिया है, जिससे घर को एक अच्छा सा शानदार लुक मिल जाता है। उसके बाद मैं आपको, अ, फ्रंट वाला एरिया दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो, यहाँ पे जो टेरेस का जो एरिया है वो देख सकते हैं आप। यहाँ पे टेरेस का हमने ये यूटिलाइज किया है। यहाँ पे थोड़ा सा Design दिया है हमने, यहाँ पे एक बेहतरीन Design दिया है जो आपके घर को एकदम शानदार लुक देता है। और यहाँ पे टॉप पे हमने एक स्लैब दिया है जो एक फैंसी लुक देता है घर को, एक थोड़ा सा अलग से उठ के देखने के लिए। और अभी हम, मैं आपको इस रूम का डिस्ट्रीब्यूशन फिर से दिखा देता हूँ।
तो यहाँ से एंटर करने के बाद आपको मिलता है हॉल, और हॉल के बाद यहाँ पे एक पैसेज है जो जहाँ यूटिलाइजेशन के लिए आपको, जहाँ से आप बाथरूम यूज़ कर सकते हैं, 2 बेडरूम एंड 1 किचन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे 2 बेडरूम है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, लेफ्ट साइड से एक बेडरूम है, राइट साइड पे एक बेडरूम है। उसके बाद यहाँ पे बाथरूम दिया है और बाथरूम हमने स-, हमने यहाँ पे एक ही बाथरूम दिया है जहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे किचन है, किचन भी हमने, किचन भी आपको बड़ी साइज में मिल जाता है यहाँ पे। और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ हमने इसको टेरेस पे जाने के लिए जो एरिया है वो डिस्ट्रीब्यूट कैसे की है वो आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ से एंट्रेंस होने वाला है हमारे टेरेस पे और ये यूटिलाइजेशन होगा टेरेस का हमारे। तो फिर ये था हमारा आज का मॉडल। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।